आप सभी का यूट्यूब चैनल में स्वागत है। साथियों, आप एक क्वेश्चन देख रहे होंगे, यह पिछले एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। भारतीय संविधान के अनुसार अनुच्छेद 14 से 18 निम्नलिखित में से किस अधिकार से संबंधित है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हैं, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, दूसरा समता या समानता का अधिकार, तीसरा शोषण के विरुद्ध अधिकार और चौथा धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। इसका जो सही आंसर है बी है, समता या समानता का अधिकार। दोस्तों, यह वीडियो खासकर अभी जो सीआरपीएफ में सब इंस्पेक्टर का LDC exam आने वाला है उनके लिए है, क्योंकि उसके साथ साथ paramilitary force, CRP, BSF, ITBP, SSB, CISF सभी में जो LDC exam होते हैं उनके संबंधी हमने बहुत सारी प्रोफेशनल की वीडियो बना चुके हैं। अब हम जीके और उसके साथ साथ जो क्वेश्चन आते हैं हमने से उसमें से कुछ ऐसे पिछले पेपर को देख के क्वेश्चन सॉर्ट आउट किए हैं जिनसे क्वेश्चन रिपीट होता है। जैसे कि मैं बताऊं, भारतीय संविधान के मूल अधिकार से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा, ये ही आएगा ये नहीं कह सकता, लेकिन मैं आपको इसके साथ विस्तार से आपको बताऊंगा। तो चलते हैं दोस्तों हम आगे। अब चलते हैं मौलिक अधिकार का वर्गीकरण के ऊपर बात करेंगे। यह वीडियो मैं फिर बता रहा हूँ, सब इंस्पेक्टर जो अभी सीआरपीएफ में कुछ समय में आपके सामने आने वाला है, आएगा, या फिर दूसरा पैरामिलिट्री फोर्स में होने वाले, इसके अलावा सभी एग्जामों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। टॉपिक इस तरह का है, कोई भी एग्जाम हो सभी में आपको क्वेश्चन मिलेगा। मौलिक अधिकार का वर्गीकरण। भारतीय संविधान में नागरिकों के मौलिक अधिकार का वर्णन संविधान के तीसरे भाग में। अब कभी-कभी क्वेश्चन यहाँ से यह भी आ जाता है, तो मौलिक अधिकार कौन से भाग में, तो तीसरे भाग में। पहले भाग में जो है संघ के बारे में, जिसमें राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के बारे में बताया। दूसरे भाग में नागरिकता के बारे में बताया गया है, और तीसरा भाग आपका मौलिक अधिकार है। और चौथा भी इस तरह जाओगे तो अलग-अलग अधिकार हैं। चौथे अधिकार अधिक उसमें भाग में जो है आपके मौलिक कर्तव्य यानी कि इस तरह की भी वो दी गई है लास्ट वाले उसमें। और राज्यों के लिए जो कुछ नीति निर्देश है तो उसके साथ साथ वो भी बताए गए हैं। अब उस पर नहीं चलते हैं। अब ये जो अनुच्छेद दिए गए हैं भाग तीन के बारह से पैंतीस के बीच में वर्णन किया गया है, तो यहाँ से भी क्वेश्चन हो आ सकता है कि कितने अनुच्छेद से कितने अनुच्छेद तक वर्णन किया गया है मौलिक अधिकार का। इन अगर कोई बड़ा एग्जाम है तो इन अधिकारों में बारह, तेरह, तैंतीस, चौंतीस तथा पैंतीस के संबंध में के अधिकारों के सामान्य रूप से है, ये सामान्य अधिकार के श्रेणी में आते हैं।
अब नेक्स्ट, चवालीसवें संशोधन के पास होने के पूर्व संविधान में दिए गए मौलिक अधिकार सात श्रेणी में बटे थे, यानी कि मौलिक अधिकार पहले सात से, लेकिन चवालीसवां जो संविधान आया उसमें जो है, परंतु इस संशोधन के अनुसार संपत्ति का अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा दिया गया। भारतीय नागरिकों के लिए अब छह मौलिक अधिकार हैं। तो अब ये चवालीसवां संविधान संशोधन के बारे में भी पूछा जाता है, क्योंकि इसमें काफ़ी बड़ा संशोधन हुआ, तो इसकी जानकारी होनी चाहिए। और संपत्ति का अधिकार कब हटाया गया है ये भी जानकारी होना चाहिए। पहले कितने अधिकार थे? सात थे, अभी छः रह गए। तो पहले सात थे, अभी छः हैं, ये भी आपको जानकारी होनी चाहिए। अब हम थोड़ा सा पहले बात करते हैं छह अधिकार कब कितने अनुच्छेद से कितने अनुच्छेद तक है, फिर इनके एक एक पे बात करेंगे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे आपको आने वाली वीडियो मिलती रहे। सबसे पहले है समानता का अधिकार। आप याद करने का, सॉरी, याद करने का एक तरीका और मैं आपको बता दूं। जैसे मान लिया आपको ये कैसे याद करने, सबसे पहले संविधान को याद करें। आप संविधान पे जाएं अपना। संविधान सबको पहले क्या करता है, समान दृष्टि से, समान रूप से समान बनाता है। यानी कि संविधान ने सबसे पहले हमको समानता का अधिकार दिया है, जो अनुच्छेद चौदह से लेकर अट्ठारह तक दिया गया है। अब समानता दे दी तो समानता के लिए क्या होनी चाहिए, स्वतंत्रता भी होनी चाहिए। समानता के बाद आता स्वतंत्रता का अधिकार। स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद नौ से लेकर बाईस, वो उन्नीस से लेकर बाईस तक दिया गया। अब आपको समानता सबसे पहले दे दी संविधान ने, फिर स्वतंत्रता दे दी, फिर उसके बाद भी अगर शोषण होता है, यानी शोषण के विरुद्ध अधिकार, तो हो सकता है शोषण होता है तो शोषण, शोषण के बारे में बताया गया तेईस से लेकर चौबीस के बीच में। अब आपको समानता आ गई, स्वतंत्रता आ गई, शोषण के विरुद्ध हो गया। अब धार्मिक, हर तो सभी जो है समान है, स्वतंत्रता है, तो सभी अपने अलग अलग धर्म है, तो सभी को धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार पच्चीस से लेकर अट्ठाईस के बीच में दिया है। फिर उसके बाद सांस्कृतिक एवं शिक्षा संबंधी अधिकार अनुच्छेद उनतीस से तीस में दिया है और संवैधानिक उपचारों का अधिकार संविधान बत्तीस में दिया गया। तो ये, ये क्वेश्चन जो था ऊपर वाला इत, इतने ही टॉपिक से था। इस बार समानता का अधिकार के पूछ लिया अनुच्छेद, अगली बार स्वतंत्रता का पूछ सकते हैं, शोषण के विरुद्ध, ये भी जानकारी आपको होनी चाहिए। हाँ, ये जरूर हो सकता है कि आपको अगर समानता का अधिकार एक आइडिया है चौदह सौ अट्ठारह है, तो उसमें ऐसे ऑप्शन दे देता, कहीं तेईस दे देगा, कहीं पच्चीस दे देगा, यानी कि आपको आराम से कर सकते हैं, एक बार भी पढ़ लेते हैं। मौलिक अधिकार वर्गीकरण अब विस्तार से थोड़ा एक एक अनुच्छेद में देख लेते हैं।
तो पहले बारह और तेरह में देखते हैं। पहले जो दो हैं ये उनसे संबंधित नहीं है जो हमने ऊपर पढ़े हैं, कहने मतलब है अनुच्छेद से संबंधित, इसी के पार्ट से, मौलिक अधिकार से। तो इसमें राज्यों की परिवार, राज्यों को परिभाषित किया गया है अनुच्छेद बारह में, और तेरह में क्या गया, अनुच्छेद तेरह में अधिकारों का असंगत या उनका अनादर करने वाले कानून को परिभाषित किया गया है। अब ऐसे होता है आपका चौदह नंबर अनुच्छेद, यानी कि समानता का अधिकार। तो कानून के समक्ष सभी, चौदह में दिया गया है, कानून के समक्ष सभी बराबर है, सभी को एक समान कानून की माना गया है। अनुच्छेद पंद्रह में धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर कोई भेदभाव नहीं होगा, यानी कि धर्म के, जाति के, मूल वंश के, लिंग के आधार पर सभी समान। अनुच्छेद सोलह में सार्वजनिक रोजगार के मामले में अवसर की समानता, यानी कि जो सार्वजनिक रोजगार होंगे सभी को समान अवसर दिया जाएगा। अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता का अंत, यानी कि भेदभाव का अंत कर दिया गया है, इसमें बताया गया है। अनुच्छेद अठारह में उपाधियों का उल्लंघन, इन अनुच्छेद का उद्देश्य राय बहादुर, राज बहादुर, महाराजा, तालुकदार इत्यादि जो उपाधि पहले मुगलों द्वारा या उनके द्वारा जो दी जाती थी अंग्रेजों द्वारा, उनको हटा दिया गया है, जमींदार इत्यादि उपाधियों को समाप्त कर दिया है, क्योंकि ऐसी उपाधियों का उपयोग करने से सभी को समान दर्जा नहीं मिलता है। अब आता है नेक्स्ट हमारा स्वतंत्रता का अधिकार। स्वतंत्रता का अधिकार में अनुच्छेद उन्नीस में बोलने की स्वतंत्रता संबंधित है कि आप अपनी बोल सकते हैं, लेकिन किसी की दूसरे की भावना को ठेस नहीं पहुंचनी चाहिए। अनुच्छेद बीस में अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण दिया है। अनुच्छेद इक्कीस में जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार है। इक्कीस में याद रखना, इससे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, लेकिन इक्कीस ए जो शिक्षा का अधिकार यानी दो हज़ार नौ का एक नियम बना, उसमें इसको जोड़ दिया गया। अनुच्छेद ये भी मौलिक अधिकार में, यानी कि बच्चों को चौदह वर्ष तक की शिक्षा का अधिकार है, ये राज्य और की जिम्मेदारी है। अनुच्छेद बाईस कुछ मामलों में गिरफ्तारी और हिरासत के विरुद्ध संरक्षण, यानी कि गिरफ्तारी हो जाती है तो उसमें आपको अपना संरक्षण कर सकते हैं। अब नेक्स्ट है शोषण के विरुद्ध अधिकार। अनुच्छेद तेईस मानव तस्करी और जबरन श्रम का निषेध, यानी कि अब ऐसा नहीं मानव तस्करी भी निषेध है, किसी से जबरन कोई काम नहीं करा सकते। अनुच्छेद चौबीस बहुत महत्वपूर्ण है, सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। इसमें चौदह वर्ष तक के बच्चों को रोजगार पर प्रतिबंध लगाया है। चौबीस चौदह ऐसे भी याद रख सकते हो, तो कारखाने में बच्चों के रोजगार पर प्रतिबंध है। अब है धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। अनुच्छेद पच्चीस अंतकरण की स्वतंत्रता और धर्म को स्वतंत्र रूप से अपनाने और अपनाने के बाद प्रचार करने की स्वतंत्रता है। अनुच्छेद छब्बीस में धार्मिक मामलों का प्रबंध करने की स्वतंत्रता है। अनुच्छेद सत्ताईस में किसी विशेष धर्म के प्रचार के लिए करों के लिए भुगतान संबंधी, इसमें सबसे ज़्यादा भुगतान के संबंधी स्वतंत्रता ये वाला पूछा जाता है, वैसे तो सभी नॉर्मल याद रखना। और अनुच्छेद अट्ठाईस कुछ शैक्षिक संस्थानों में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक पूजा में भाग लेने की स्वतंत्रता भी व्यक्ति को दी गई है, तो ये भी महत्वपूर्ण है। पीछे लास्ट वाले दोनों को इस वाले में से धार्मिक याद रखना। संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार, तो दोस्तों इसमें दो दिए हैं लेकिन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो ये जो है उन कहना मतलब उनतीस तीस दो अनुच्छेद इसमें अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा इसमें दी गई, शैक्षिक संस्थानों की स्थापना और प्रशासन का दिया गया है। और ऊपर दिया इसके बाद है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, यानी कि इकतीस तो हटा दिया गया है क्योंकि ये इसमें जो संपत्ति का अधिकार था और इसको जो है जो चौवालीसवां संविधान संशोधन होता ऊपर बात हुई थी सातवां, और संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ था, इसको हटा दिया गया। बत्तीस में संवैधानिक उपचारों का अधिकार में दिया गया है नागरिकों को न्याय में पांच प्रकार की रिट, यानी कि जो ऊपर के कोई अधिकार का हनन होता है तो न्यायालय में पांच प्रकार की रिट कर दायर की जा सकती है। और अनुच्छेद तैंतीस में इस अनुच्छेद में सशस्त्र बलों, सैनिकों बलों, पुलिस बलों, खुफिया एजेंसी और समान बलों के सदस्यों को मौलिक अधिकार प्रदान किए गए और हटाने और लगाने की शक्ति है। अनुच्छेद चौंतीस ये अलग से है। इस अनुच्छेद में मार्शल लॉ, सैनिक लागू होने पर मौलिक अधिकार का प्रतिबंधित किया जा सकता है, यानी कि जो अगर मान लिया सैनिक वो हो गया, शासन हो गया या कुछ अन्य कारण हो गए। और अनुच्छेद पैंतीस में अनुच्छेद संसद को मौलिक अधिकार देता है कि इन पर कानून बनाया जा सकता है, किस पे, मौलिक अधिकार पर। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों को शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद। हमने अलग अलग टॉपिक की अलग अलग पीडीएफ बिल्कुल कोर्स के संबंधी बना के रखी है। कोर्स बिल्कुल तैयार है, आप उस कोर्स को पढ़ के फ़ायदा उठा सकते हैं। वीडियो देखने थैंक यू, धन्यवाद।